चॉकलेट बनाने के लिए हमने यहां लिया है मिल्क कमपाउंड, वाइट कमपाउंड, औरियो बिस्किट का एक पैकेट 10-15 कटे हुए बादाम, मेठी सॉप या जिसे हम कैंडी सॉप भी कहते है कमपाउंड आपको ऑनलाइन मिल जाएगा चॉकलेट बनाने के लिए हमें चाहिए इस तरह के चॉकलेट मोल्ड यह आपको इजिली बजार में मिल जाएगा या फिर आप इसे ऑनलाइन भी पर्चेस कर सकते हैं यह इस तरह का सिलिकॉन का मोल्ड आता है आपके पास इस तरह का चॉकलेट मोल्ड ना हो तो आप इस तरह से फ्रिच में आने वाले आइस ट्रे का भी इस्तमाल कर सकते। मैं आपको इस वीडियो में आइस ट्रे और चॉकलेट मोल्ड दोनों में चॉकलेट बनाना सिखाऊंगी। आपको मेठी सौप किसी भी किराने दुकान में या ग्रोसरी स्टोर में इजिली मिल जाएगा। आपको वहाँ ना मिले तो फिर आप इसे पान की सौप से खरीच सकते हैं ये वहाँ इजिली मिलता है। ये बच्चों को बहुत पसंद आती हैं तो इस तरह के चॉकलेट आप इसे घर में इजिली बना सकते हैं। तो चलिए मैं आपको इसका प्रोसरीस बताती हूँ। और हाँ अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी और हेलफुल लगे तो आप मेरे चानल को लाइक करें, शेयर करें, सस्क्राइब करें बनाने के लिए। मैंने यहाँ मिल कमपाउंड लिया है। इसे हम इस तरह कट करेंगे। आपी इसे इस तरह से कट करें। तो यह देखें यह इस तरह का मिल कमपाउंड होता है। इस तरह से इसे निकाल करके हम इसे इस तरह नाइफ से कट करेंगे। यह इजिली छुट छुटे टुकडों में कट हो जाएगा। इस तरह से हम चॉकलेट बनाने के लिए इसके छोटे-छोटे पीस में कट कर लेंगे। डबल बॉइलर प्रोसेस से हम चॉकलेट को मेल्ट करेंगे चॉकलेट को मेल्ट करने के लिए मैंने यहां एक बरतन में पानी ले लिया है और गैस अउन करेंगे पानी को मीडियम फ्लें पे गरम होने देंगे पानी गरम हो गया है दूसरा बरतन रखेंगे इस तरह से हम हमारा दूसरा बर्तन इस पर रखेंगे यह देखिए मैंने इस बर्तन को बिल्कुल अच्छे तरह से क्लीन करके लिया है इसमें एक भी बुन पानी नहीं है तो हमारा पानी बॉयल हो गया हम इसमें चॉकलेट एड़ करेंगे चॉकलेट कट करके एड़ करने से हमारा चॉकलेट बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाएगा और आप इसे एक साफ चम्मच से इस तरह मिला करके देखिए देखिए हमारा चॉकलेट मेल्ट होने लगा है यह देखिए दोस्तों हमारा चॉकलेट मेल्ट हो गया है इस टेम्पे हम गैस का फ्लेम आफ कर देंगे इसे गैस से नीचे उतार लेंगे यह देखिए हमारा चॉकलेट मेल्ट है हम इसमें हमारे कैंडी सॉप या मेठी कैंडी हम इसमें एड़ करेंगे और हम इसे इस तरह से मिला लेंगे यह देखिए दोस्तों इस तरह से हम इसमें मिला लेंगे यह अच्छी तरह से मिल गया है इसे चॉकलेट मोल्ड में एड़ करेंगे आप इस तरह से एक चम्मच ले करके इस तरह इसमें एड़ करें हम इसे आइस मोड में भी सेट होने के लिए रखेंगे इस तरह से यह देखिए दोस्तों मैंने सारे चॉकलेट को इस तरह से मोल्ड में डाल करके फिल कर लिया है अब हम इसे इस तरह से टैप करेंगे ताकि सेट हो सके इसमें कहीं भी एड़ ना रहे यह देखिए हमने इससे इस तरह सेट कर लिया है हम इसी तरह हमारे आइस ट्रे को भी इसी तरह टैप टैप करके सेट कर लेंगे अब हम इसे फ्रीजर में पांच मिनट के लिए सेट होने देंगे उसके बाद मैं इससे निकाल के दिखाती हूँ यह देखिए दोस्तों मैंने इस तरह इसे रख दिया है अब हम इसे फ्रीजर में सेट होने के लिए रखेंगे यह देखिए हमने इसे फ्रीजर में सेट होने के लिए पांच मिनट के लिए रख दिया है यह देखिए हमारा चॉकलेट सेट हो गया है हम इसे मोल्ड से अनमोल्ड कर लेंगे आप इसे इस तरह से निकाले यह इजिली निकल आता है यह देखिए दोस्तों हमारा चॉकलेट कितना अच्छे से सेट हुआ है यह देखिए इसी तरह हम हमारे आइस ट्रे से भी चॉकलेट को अनमोल्ड कर लेंगे आप आइस ट्रे को भी इस तरह से स्ट्रेच करें तो हमारा चॉकलेट इजिली रिमूव हो जाएगा यह देखिए यह देखिए दोस्तों हमारा चॉकलेट आइस ट्रे में भी कितने अच्छी तरह से कितना परफेक्ट सेफ में सेट हुआ है इस तरह से चॉकलेट आप बच्चों के बड़े पाटी में बना करके सर्व करेंगे तो बच्चों के साथ बड़ो को भी बहुत पसंद आने वाला है ये देखे दोस्तों मीठी सॉप या कैंडी सॉप का भी चॉकलेट बन के तैयार हो गया है हमने इसे एक प्लेट में सर्व किया है आप भी इसे अपने घर में इजिली बना सकते हैं इस तरह से बना के आप श्टोर करके घर में रख सकते हैं आप चॉकलेट को फ्रीज में श्टोर करें और यो चॉकलेट बनाने के लिए यहां मैंने मिल कमपाउंड लिया है और हम ओर्यो बिस्किट लेंगे इस तरह का हमें ओर्यो बिस्किट लेना है इसे कट कर लेंगे इसे कट कर लेंगे और यो बिस्किट को हमें इस तरह निकाल लेंगे पैकेट से और हम और यो बिस्किट के और यो बिस्किट से क्रीम को निकाल लेंगे इस तरह हम सभी बिस्किट से क्रीम को निकाल लेंगे यह इसली क्रीम निकल आता है बिस्किट से सभी और यो बिस्किट से हमने क्रीम को रिमूफ कर लिया है हम क्रीम का इस तरह छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे हम सभी क्रीम का इस तरह छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे आप भी इसी तरह सभी क्रीम का बॉल्स बना लेंगे यह इजिली इसके क्रीम का इजिली बॉल्स बनके तयार हो जाता है यह देखिया हमने सारे क्रीम का बॉल बना लिया है अब हम औरियो बिस्किट को इस तरह नाइफ से कट कर लेंगे यह इजिली ऐसे कट हो जाता है आप हाथों से ही इस तरह औरियो बिस्किट को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ ले हमें छोटे छोटे औरियो बिस्किट के पीसे चाहिए यह देखिया हमने सारे बिस्किट को छोटे छोटे टुकड़ों में इसी तरह से तोड़ लिया है हम इसका चोकलेट बनाएंगे और यह चोकलेट बनाने के लिए कैस ओन करेंगे पानी हमारा गरम हो गया है हम इस पे चोकलेट मेल्ट करेंगे चोकलेट मेल्ट करने के लिए हम इसमें चोकलेट कंपाउंड एड़ करेंगे चोकलेट मेल्ट होने लगा है इस टैम्पे गैस का फ्लेम आफ कर देंगे और चॉकलेट को नीचे उतार लेंगे चॉकलेट सेट करने के लिए चॉकलेट मोल्ड लेंगे हम सभी मोल्ड में थोड़ा थोड़ा चॉकलेट एड़ करेंगे हमें इसमें थोड़ा सा ही चॉकलेट फिल करना है चॉकलेट में और यो बिस्किट के क्रीम बॉल्स एड़ करेंगे हम इस तरह से सभी क्रीम बॉल्स को चॉकलेट में एड़ करेंगे इस तरह से और यो चॉकलेट आप फर्स टाइम में यह इजिली बना सकते हैं अब हम मेल्ट चॉकलेट में बिस्किट एड़ करेंगे अच्छी तरह से मिला लेंगे अब हम इसे चॉकलेट मोल्ड में डालेंगे हम इसे थोड़े थोड़े कॉंटिटी में एड़ करेंगे तरह से चॉकलेट सिलिकॉन चॉकलेट मोल्ड में भी एड़ करेंगे यह देखे हमने सारे चौकलेट को मोल्ड में फिल कर दिया है अब हम इसे इस तरह से टैप टैप करें इस तरह से आप भी इसे सेट कर ले इसी तरह हम सिलिकोन मोल्ड को भी टैप टैप करके अच्छे से फील कर लेंगे ताकि चौकलेट का एर बाहर निकल आए और ये चौकलेट को भी फ्रीजर में पांच मिनट के लिए सेट होने के लिए रखेंगे पांच मिनट हो गया है हमने फ्रिज से हमारे औरियो चौकलेट को निकाल लिया है हम इसे मोल्ड से अनमोल्ड कर लेंगे ये देखिए दोस्तों कितना इजिली अनमोल्ड हो जा रहा है ये देखिए दोस्तों आई श्ट्रे से अनमोल्ड करने के लिए हम इस तरह से स्ट्रेच करेंगे यह से श्ट्रेच करने से हमारा चॉकलेट इजी ली अनमोल्ड हो जाता है यह देखिए देखिए दोस्तो हमारा होममेट औरियो चॉकलेट बनके तयार है आप इसे फ्रिच में स्टोर करके रख सकते हैं यह खराब नहीं होता है आलमड चॉकलेट बनाने के लिए हमने यहां पे मिल्क कमपाउंड आलमड को छोटे छोटे पीस में कट करके यहां लिया है मिल्क चॉकलेट में हम आलमड के पीस एड़ करेंगे इस तरह से हम कुछ पीस को हम मोल्ड में भी डालेंगे अब इस तरह मोल्ड में इसे छोटे छोटे पीस को डालने से हमें पता चल जाएगा कि हमारा यह आलमड फ्लेवर का चॉकलेट है और बाकी के बचे हम इसी में एड़ कर देंगे हमने चॉकलेट में आलमड को अच्छे से मिला लिया है हम इसे मोल्ड में सेट होने के लिए डालेंगे इसी तरह आप एक एक स्पून सभी मोल्ड में एड़ करें इसे सेट कर लेंगे अब हम इसे फ्रीजर में सेट होने के लिए पांच मिनट के लिए रखेंगे आलमड चॉकलेट हमारा सेट हो गया है हमने इसे फ्रीजर निकाल लिया है हम इसे अनमोल्ड करेंगे इस तरह से दोस्तों ये चॉकलेट आप घर में जरूर गना है ये चॉकलेट आपके घर में सभी को बहुत पसंद आएगा और आप अपने एक्सपिरियनस मेरे शाद शेर करें देखे सेम प्रोसेस से हमने आलमड चॉकलेट को भी बनाया था ये भी तयार हो गया है बनकर यह देखिए दोस्तों हमने सेम प्रोसेस से वाइट चॉकलेट को भी इस तरह से मेल्ट कर लिया है हम वाइट चॉकलेट में कैंडी सॉप एड़ कर रहे हैं कैंडी सॉप या मिठी सॉप हम इसमें एड़ कर देंगे और इसे भी मिला लेंगे यह देखिए हमने इसे अच्छी तरह से मिला लिया है हम इसे मोल्ड में डाल करके इसका भी चॉकलेट बना लेंगे आप मुझे कॉमेंट करके बताइए कि आपको कौन सा फ्लेवर का चॉकलेट पसंद आया है आप इसमें नॉर्मल सॉप भी एड़ करके बना सकते हैं आप वाइट चॉकलेट में भी ड्राइफ्रूट एड़ कर सकते हैं यह देखिए दोस्तों हमने चॉकलेट को मोल्ड में फिल कर लिया है हम इसे फ्रीजर में पांच मिनट के लिए सेट होने देंगे देखिए दोस्तों हमारा वाइट चॉकलेट भी सेट हो गया है हमने इसे फ्रीजर निकाल लिया है मोल्ड से अन्मोल्ड कर लेंगे ये देखिए दोस्तों हमारा वाइट चकलेट बनके तयार है आप इसे भी अपने घर में बनाए ये बच्चों को बहुत पसंद आएगा तो मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए मैं आप सभी के लिए ऐसे वीडियो लाती रहूंगी थैंक्स फोर वाचिंग